Hello everyone, welcome back to your own channel Fintech. दोस्तों, आज के दिन काफ़ी लंबे समय के बाद एक लॉन्ग वीडियो आई है और उसका जो रीज़न है वो रीज़न ये है कि मैं काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा पर्सनल काम में बिज़ी हो गया हूँ। अ, मेरा एक छोटा बेटा है, सेवन मंथ्स ओल्ड है और उसकी परवरिश में जो है तो कब कैसे पूरा समय निकल जाता है पता ही नहीं चलता। शाम को थोड़ा बहुत समय निकालता हूँ और उसमें मैं कोशिश करता हूँ स्टॉक मार्केट की जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं या फिर स्टॉक रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, उन सभी इन्फॉर्मेशन को शॉर्ट्स के माध्यम से मैं आपके सामने लाने की पूरी कोशिश करता हूं। हालांकि आज वीकेंड में थोड़ा सा टाइम मिला है, मार्केट में करेक्शन भी है। निफ्टी की बात करें ऑलमोस्ट सेवन परसेंटेज डाउन है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक लॉन्ग वीडियो बना करके इसमें डिस्कस किया जाए मैं कैसे प्लान कर रहा हूं अभी इस गिरावट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्या मेरी अपॉर्चुनिटी, किन स्टॉक्स में मैं अपॉर्चुनिटी देख रहा हूं, वो सारी चीज़ें आपके सामने आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि मार्केट गिर क्यों रहा है। तो इसके बारे में ऑलरेडी मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया हुआ था, उसमें मैंने डिस्कस किया था। देखिए, ये आज का नहीं कई सालों का ट्रेंड है, आप उठा के पिछली बार, पिछले कई सालों का ट्रेंड देख लीजिए। एफ I Is की जो है वो कंटिन्यूअसली सेलिंग हमें देखने को मिलती है और ये चीज़ मैंने आपको दिसंबर के भी मंथ में बोला था कि अगर आप वहाँ पे कोई भी स्टॉक बाई करने के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर सकते हैं, क्योंकि जनवरी के एंड में जो है तो आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। अच्छा खासा वहाँ पे स्टॉक में और इनफैक्ट इंडेक्स में हमें करेक्शन देखने को मिलता है। तो वन ऑफ the reason जो है तो यहाँ पे एफ I Is के द्वारा यहाँ पे सेलिंग हमें देखने को मिल रही है, ये एक रीज़न है। दूसरा रीज़न है कि एफ ओ एम सी की जो मीटिंग होने वाली है उसका आउटकम जो है वो मीटिंग जो है थर्टी फर्स्ट जैन से लेकर के फर्स्ट फेब तक जो है चलेगी। दो दिन की मीटिंग रहती है और इन दिनों में आपको जो है तो आउटकम देखने को मिलेगा कि आगे यहाँ पे रेट हाइक होने हैं या नहीं होने हैं, तो वो कमेंट्री से क्लियर कट आइडिया लग जाता है। तो उसकी वजह से भी मार्केट जो है थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करता है। और जो तीसरा बेहतरीन रीज़न है वो है यहाँ पे अडानी के स्टॉक्स। क्लियर कट मेरा इसमें जो ओपिनियन था मैं बहुत पहले भी वीडियो के माध्यम से बता चुका हूँ कि अडानी के बिजनेस में मुझे बिल्कुल भी फेथ नहीं है और वो जो फेथ है वो मेरा स्ट्रांग तब हो जाता है जब यहाँ पे थाउजेंड थाउजेंड के मल्टीपल्स जो हैं अडानी के स्टॉक्स में हमें देखने को मिलते हैं। हालांकि कुछ बिजनेस मुझे फिर भी थोड़े बहुत ठीक लगते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए बात करें, अडानी विलमार हो गया, अडानी पोर्ट हो गया। आप अगर अडानी विलमार में यहाँ पे डिलीवरी पोजीशन देखेंगे पिछले दिनों की 86% की आपको डिलीवरी देखने को मिलेगी। तो लोगों ने वहाँ पे पोजीशन ली है, क्योंकि ये क्या है कि एक तरीके से आपको यहाँ पे 50-50 परसेंटेज की पार्टनरशिप में ये जो कंपनी है देखने को मिलती है अडानी और विलमार की। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है तो एफएमसीजी बिजनेस होने की वजह से, कैश फ्लो होने की वजह से लोगों को थोड़ा सा फेथ रहता है और यही रीज़न है कि गिरावट का यहाँ पे में भी लोगों ने फ़ायदा उठाया है। अदरवाइज आप वहाँ पे और दूसरे अडानी की कंपनी देख लीजिए, चाहे वो अडानी एंटरप्राइज हो, चाहे वो अडानी ग्रीन हो, चाहे वो अडानी की और कोई भी कंपनी हो, आपको डिलीवरी परसेंटेज जनरली 15 से 20 परसेंटेज के आसपास देखने को मिलेगी। यानी कि इस गिरावट में भी लोगों ने डीमैट में अडानी के स्टॉक्स को नहीं लिया है। तो ये तीन रीजन है स्टॉक मार्केट में इस समय की गिरावट के। एफ I I की सेलिंग, जो कि नर्वस सेलिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है, एफ ओ एम सी की मीटिंग का आउटकम का फियर है और अडानी इफेक्ट देखने को मिल रहा है। इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग की बात करूं तो मैं यहाँ पे क्या करता हूं कि इंडेक्स को वॉच करता हूं। इंडेक्स अगर यहाँ पे अगर हम बात करें तो फिलहाल सेवन परसेंटेज के करेक्शन पर है, लेकिन अगर दो दिन में और तीन परसेंटेज की गिरावट होती है तो दस परसेंटेज के करेक्शन पर आ जाएगा, जो एक बेटर क्राइटेरिया बन जाता है यहाँ पे एसआईपी के साथ साथ स्टेप अप एसआईपी करने के लिए। तो इस वजह से मैं थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर रहा हूँ। मैंने अभी जनवरी का जो मेरा एसआईपी का प्लान था उसको फिलहाल थोड़ा सा होल्ड में रखा हूँ, क्योंकि मैं यही लग रहा था मुझे कि अगर लास्ट में थोड़ा ज़्यादा मार्केट करेक्ट होता है तो एक साथ वहाँ पे एसआईपी के साथ साथ स्टेप अप एसआईपी करते हुए इन्वेस्टमेंट की मैं प्लानिंग करूंगा। अब यहाँ पे दोनों ही केस को डिस्कस करते हैं। सपोज कि सात परसेंटेज ही करेक्ट होता है, मार्केट यहाँ से अब ज़्यादा करेक्ट नहीं होता है, उसको बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम डिस्कस करते हैं कि मार्केट और ज़्यादा दो दिन में गिर करके दस परसेंटेज या उससे ज़्यादा करेक्ट होता है तो मैं यहाँ पे कैसे प्लान कर रहा हूँ। तो इसमें इन्वेस्टमेंट का मैंने यहाँ पे दो तीन क्राइटेरिया सेट कर रखे हैं। सबसे पहला तो यहाँ पे ईटीएफ को बाई करना है। ये चीज़ मैंने पहले भी आपके साथ डिस्कस किया है। जब इंडेक्स काफ़ी ज़्यादा गिर जाए तो ईटीएफ को खरीदने से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं, क्योंकि जब मार्केट उठता है तब वो कोई गारंटी नहीं है कि वहाँ पे बैंक इंडेक्स को उठाएगा या फिर वहाँ पे IT stocks index को उठाएंगे या फिर रिलायंस उठाएगा। तो ऐसे कई सारे स्टॉक्स होते हैं, कई सारे सेगमेंट्स होते हैं जो इंडेक्स को उठाते हैं, तो इंडेक्स बैलेंसिंग होती रहती है समय समय पर। ईटीएफ को बाई करने से आपको फायदा ये मिलता है कि चाहे बैंक भागे या IT भागे या कुछ भी भागे, आपका इंडेक्स अगर ऊपर जा रहा है तो आपको रिटर्न वहां पे मिल जाते हैं। और ईटीएफ को बाई करने का एक अच्छा बेनिफिट भी मैं आपको बता दूं, नब्बे परसेंट म्यूचुअल फंड जो है वो बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे मार्केट में बहुत सारे ईटीएफ अवेलेबल हैं, जैसे निप्पॉन का निफ्टी बीज है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के हैं और मिराई एसेट के हैं, कोटक के हैं, और मोर और लेस सारे ईटीएफ सेम रहते हैं। बस आपको उसमें दो चीज़ें देखनी रहती हैं, ट्रैकिंग एरर मोस्टली आपको देखना रहेगा, सब में ऑलमोस्ट सेम मिलेगा, और उसके साथ साथ एक्सपेंस रेशियो भी आपको देखना रहता है जो कि काफ़ी कम रहता है। मिनिमम मैंने 0.05 परसेंटेज I think देखा है, एक बार देख लीजिएगा 0.05 है या फिर 0.03 परसेंटेज है, और वो मोस्टली आपको कई सारे ईटीएफ में मिल जाएगा। तो ऐसा ईटीएफ आप चाहें तो उसको चूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे निप्पॉन इंडिया का जो निफ्टी बीज है उसको मैंने यहाँ पे चूज किया हुआ है, क्योंकि उसमें ट्रैकिंग एरर भी मिनिमम है, एक्सपेंस रेशियो भी मिनिमम है और लिक्विडिटी भी अच्छी है। अब इसके अलावा यहाँ पे आते हैं कुछ स्टॉक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो ऐसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करूंगा मैं जो कि blue chip stocks हैं उसके साथ साथ वो जो है तो कैश फ्लो अच्छा जनरेट करते हों, यानी उनके बैलेंस शीट आपको अच्छी देखने को मिले। इसके साथ साथ रिसेंटली उनके क्वार्टर थ्री के नंबर आ चुके हैं और वो स्ट्रॉन्ग नंबर हैं। एंड इसके साथ साथ वो आपको मोर देन ट्वेंटी परसेंटेज के करेक्शन पर अवेलेबल हैं। ये क्राइटेरिया मैं यहाँ पे चूज करूँगा। जिनके अभी क्वार्टर थ्री के नंबर नहीं आए हैं, कुछ ऐसे स्टॉक्स भी हैं जो मेरे रडार में हैं, तो उनको तो मैं उनके रिजल्ट आने के बाद में ही ऐड करूंगा, क्योंकि अभी मैं आगे बताऊंगा कि उसका रीज़न क्या है। ठीक है, अब यहाँ पे ऐसे कई सारे स्टॉक्स हैं जैसे कि इन्फोसिस, बेहतरीन नंबर आया था इन्फोसिस का, मोर देन ट्वेंटी परसेंटेज के करेक्शन पर भी अवेलेबल है, ब्लू चिप स्टॉक है, कैश फ्लो बेहतरीन है। उसके अलावा HCLTECH, बेहतरीन नंबर थे इसके भी, इसको भी मैं यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो में ऐड करूंगा। वापस से एसआईपी का यहाँ पे समय आ चुका है। इसके अलावा एक और कैश जनरेटिंग यहाँ पे ब्लू चिप स्टॉक है, नंबर मेरे हिसाब से अच्छे थे, थोड़े से वहाँ पे ग्रोथ ड्राइवर्स की कमी थी, वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा थे, इस वजह से इसमें करेक्शन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। स्टॉक का नाम है डीमार्ट। इसके बाद बैंकिंग स्टॉक्स की बात करें तो HDFC bank जो है अभी नियरली छः परसेंटेज के करेक्शन पर अवेलेबल है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे ऑल टाइम हाई से करेक्शन नहीं है। लेकिन ICICI bank की अगर हम बात करें तो वो अच्छे करेक्शन पर है, I think अभी फोर्टीन टू फिफ्टीन परसेंटेज के करेक्शन पर है, एक बार एग्जैक्टली देखना होगा, ट्वेंटी परसेंटेज के करेक्शन पर नहीं आया है। लेकिन अगर दो दिनों में गिरावट होती है और वो इस क्राइटेरिया को मीट करता है then इसको भी ऐड किया जा सकता है। इसके नंबर काफ़ी अच्छे थे, क्वार्टर थ्री भी काफ़ी अच्छे आए हैं। अब इसके अलावा कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिनके नंबर आने बाकी हैं और उनको मैं ट्रैक कर रहा हूं। जैसे बात करते हैं टाइटन की, टाइटन अभी बीस परसेंटेज के क्राइटेरिया में नहीं आया है, क्वार्टर थ्री के इसके नंबर भी नहीं आए हैं। और टाइटन की अगर हम बात करें तो जब ये I think अभी 2300 के ऊपर चल रहा है, 2200 से 2250 के बीच में अगर आता है तो वहाँ पे ये 20 परसेंटेज के क्राइटेरिया को मीट कर जाएगा। लेकिन एक बार क्वार्टर थ्री देखना वहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा किस तरीके से नंबर आते हैं। अगर यहाँ पे आप फिर भी इसको ऐड करना चाहते हैं तो मैं यही कहूँगा कि छोटा मोटा ही क्वांटिटी ऐड करिएगा। क्वार्टर थ्री के नंबर देखना इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि अगर नंबर में खराबी निकली तो वहाँ से स्टॉक में पिटाई और ज़्यादा हो जाएगी, और अगर नंबर अच्छे आए तो स्टॉक में तेजी भी आपको देखने को मिल सकती है। तो नंबर अच्छे आने के बाद आप उसको फिर से ऐड कर सकते हैं, लेकिन नंबर खराब आने के बाद फिर जो लेवल है वो आपको और ज़्यादा काफ़ी नीचे देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें ग्रोथ स्टॉक में तो यहाँ पे आता है एस्ट्रल, इसको ऐड किया जा सकता है छोटी मोटी क्वांटिटी के साथ रिजल्ट आने से पहले। रीज़न ये है कि सुप्रीम इंडस्ट्रीज़ के नंबर काफ़ी अच्छे आए थे और वो स्टॉक जो है अपने ऑल टाइम हाई पर आ गया है। पीवीसी के प्राइसेस में करेक्शन हो चुका है, तो काफ़ी उम्मीद है कि यहाँ पे आपको नंबर अच्छे देखने को मिल सकते हैं। अदर देन that बात करते हैं जुबिलेंट फूडवर्क की, तो यहाँ पे इसके नंबर अभी आने बाकी हैं। बाकी कंपनी का कैपेक्स वगैरह काफ़ी अच्छा है, बिजनेस मॉडल अच्छा है, तो इसको भी ट्रैक किया जा सकता है।
तो ये कुछ स्टॉक्स हैं जो मेरी राडार में हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें सेवन परसेंटेज के करेक्शन की, उम्मीद करते हैं कि मान लीजिए मंडे से या ट्यूसडे के दिन से आपको यहाँ पे मार्केट में रिबाउंड देखने को मिल जाए, तो उस केस में मैं क्या करूँगा? तो देखिए उस केस में ईटीएफ को मैं ऐड नहीं करने वाला हूँ। ईटीएफ का मेरा जो क्राइटेरिया है ऐड करने का वो 10 परसेंटेज, पंद्रह परसेंटेज, बीस परसेंटेज। इंडेक्स जब कुछ इस तरीके से करेक्ट होगा मोर देन दस परसेंटेज के बाद हर एक पाँच परसेंटेज में ईटीएफ को ऐड करने का क्राइटेरिया है। तो इस केस में ईटीएफ को तो नहीं ऐड करूंगा, बट हाँ ब्लू चिप स्टॉक्स में डेफिनेटली ये जो लिस्ट मैंने दिखाई है यहाँ पे एसआईपी मेरी कंटिन्यू रहेगी। बाकी ऑडियंस साइड से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि कुछ स्टॉक अगर ब्लू चिप हो, हेल्दी कैश फ्लो जनरेट कर रहे हो, अच्छे क्वार्टर थ्री के नंबर आए हों, ट्वेंटी परसेंटेज से ज़्यादा का करेक्शन हो, इनमें से कुछ अगर मैं मिस कर रहा हूं, कोई अच्छा सजेशन देना चाह रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में उस स्टॉक का नाम लिख के बता सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे एक छोटी सी चर्चा जो है वो डिक्सन के बारे में कर लेते हैं। देखिए डिक्सन जो है 52% करेक्ट हो गया है, तो डेफिनेटली कॉन्ट्रा बेट करने के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और अगर हम बात करें कंपनी के फंडामेंटल्स की तो नो डाउट कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं। इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो लिस्टेड स्पेस में ये आपको मार्केट लीडर देखने को मिलेगा। हालांकि कंपनी ने पहले ही बोला था कि क्वार्टर थ्री उनके म्यूटेड होंगे, लेकिन किसी को ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतने ज़्यादा म्यूटेड होंगे कि कंपनी के रेवेन्यू डिक्लाइन कर जाएंगे, सेल्स डिक्लाइन कर जाएंगे, और इसी वजह से इस स्टॉक में इतना बड़ा पनिशमेंट जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। इसमें स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? तो देखिए मेरे हिसाब से कंपनी जो है तो यहाँ पे अच्छी है, नो डाउट फंडामेंटल्स मेरे को अच्छे लगते हैं, बेहतरीन कंपनी है, बट एक दफ़ा यहाँ पे क्वार्टर फोर का वेट कर लेना चाहिए। कंपनी के अगर वहाँ पे रेवेन्यू सेल्स में ग्रोथ आती है तो आप वापस से यहाँ पे बाई ऑन डिप्स का जो स्ट्रेटजी है उसको अपना सकते हैं। अभी इसमें बाई ऑन डिप्स इसलिए नहीं करना है क्योंकि ये कैंडल बहुत बड़ी बनी है, बियरिश है, तो हो सकता है कि फर्दर और गिरावट आपको देखने को मिले। हो सकता है कुछ दिन यहाँ पे बाउंस बैक आए, फिर वापस से गिरावट हो, कुछ इस तरीके से जैसे यहाँ आपको देखने को मिला, फिर ये ऐसे मिला। तो इस तरीके की गिरावट जो है जनरली खराब रिजल्ट के बाद जो है तो कुछ एक आध महीने भी कंटिन्यू रहती है, बेरिश जो है सेंटीमेंट वो बना ही रहता है और वो शायद तब तक बना रहेगा जब तक यहाँ पे कंपनी के नंबर अच्छे ना आ जाए। तो इसलिए थोड़ा वेट एंड वॉच कर सकते हैं इस स्टॉक में। बाकी मैनेजमेंट की जो कमेंट्री आई है वो काफ़ी अच्छी है, अभी भी मुझे थोड़ा ठीक लग रहा है। हालांकि जो इनका टोटल रेवेन्यू का गाइडेंस था फिफ्टीन थाउजेंड, उसको भी कंपनी ने घटा के बारह हज़ार करोड़ का कर दिया था। रीज़न बीइंग कि वहाँ पे इनके मोबाइल के भी बिजनेस काफ़ी ज़्यादा, मतलब सिर्फ इनके बिजनेस घट रहे हैं, इस वजह से इन्होंने जो है तो गाइडेंस को घटाया है। और जो रीज़न यहाँ पे बिजनेस कम होने का मेन रीज़न है कि अभी जो है तो मार्केट में स्लो डाउन चल रहा है।
हालांकि यहाँ पे एक मैनेजमेंट जो है अभी भी ऑप्टिमिस्टिक है एफ वाई ट्वेंटी फोर को लेकर के, जिसमें इनका ये कहना है कि जो मोबाइल से अभी रेवेन्यू का जो इनका टारगेट है अभी 4000 नियर अबाउट करोड़ का, वो बढ़ करके 9000 करोड़ का हो जाएगा एक साल के बाद, तो ऐसा मैनेजमेंट कहता है। और अगर यहाँ पे इनके इस सेक्टर में ग्रोथ आएगी तो डेफिनेटली उसका बेनिफिशियरी यहाँ पे डिक्सन आपको देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल मेरा यहाँ पे यही कहना है कि थोड़ा सा आप वेट एंड वॉच करिए, एक और क्वार्टर वेट करिए। रेवेन्यू में ग्रोथ अच्छी आती है, सेल्स में ग्रोथ अच्छी आती है, प्रॉफिटेबिलिटी अच्छे बनते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कंपनी जो है तो ओडीएम के भी सेगमेंट में एंटर करना चाह रही है, जिससे इनके मार्जिन भी इंप्रूव होंगे। तो उसके बाद इस स्टॉक को फिर से ऐड किया जा सकता है। फिलहाल यहाँ पे पैनिक में सेल करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी के जो है तो कंपनी इतनी ख़राब नहीं हो गई है, ना ही कंपनी ख़त्म होने जा रही है जिसकी वजह से आप यहाँ पे सेल कर दें। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कंटेंट अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो, यूजफुल लगा हो, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Do not forget to subscribe our channel. Thanks for watching the video.